Hello guys, this is Shivaji Raje और एक बार आप सबके सामने फिर से हाजिर हो गया हूं मैं talking textbook की तरफ से। Talking textbook leaving no child behind, ये हमारी फिलॉसफी। हम बिलीव करते हैं कि कोई भी बच्चा, India का कोई भी बच्चा हो, किसी भी कोने में हो, किसी भी रिलीजन का हो, कोई बच्चा पीछे नहीं छूटना चाहिए। उसको quality education मिलनी चाहिए, ये उसका अधिकार है, फंडामेंटल राइट्स बोलते हैं जिसको। और हमारा मोटो है ये leaving no child behind, presents from Kota to India teaching life. तो आइडिया बड़ा सिंपल है कि जो बच्चे, जो पेरेंट्स अपने बच्चों को Kota तक नहीं भेज सकते हैं, हम उन बच्चों के लिए Kota से quality education उनके घर तक लेके जा रहे हैं। ये आइडिया है पूरा talking textbook का। हम सिक्स, सेवेंथ, एट्थ के ओलंपियाड्स की प्रिपरेशन कराते हैं, NTSE, PRMO, NSEJS जैसे प्रीमियम एग्जाम्स की प्रिपरेशन हम कराते हैं और स्कूल एग्जामिनेशन की भी प्रिपरेशन हम कराते हैं। ठीक है, तो it's all about talking textbook और मैं Shivaji Raje आपके सामने कुछ नया लेके आया हूं फिर से। लास्ट टाइम हमने जो वीडियो बनाया था वो था 5 थिंग्स यू शुड हैव, ठीक है, लाइफ में सक्सीड करने के लिए आपके अंदर ये 5 क्वालिटीज होंगी तो आप लाइफ में बहुत अच्छा करोगे, डेफिनेटली करोगे। ठीक है, तो वो वीडियोस आप, आई होप आप सबने देखा होगा। आज कुछ नया लेके आया हूं। आज क्या लेके आया हूं थोड़ी देर में आपको पता चलेगा, थोड़ा वेट कीजिए। शुरू करने से पहले थोड़ा अपने बारे में ब्रीफ कर दूं। You know my name Shivaji Raje, about me, मैं PRMO क्वालिफाइड हूं, NSEJS क्वालिफाइड हूं। अभी currently I am studying in IIT Bombay, first year student हूं। talking textbook के साथ बहुत लंबा सफर रहा है मेरा, जब से शुरू हुआ है तब से मैं साथ में हूं talking textbook के। तब एज अ स्टूडेंट मैं फॉलो करता था, रिव्यूज देता था, फीडबैक देता था अपना। ठीक है, अब एक ऑफिशियल पोजीशन मिल गई है मुझे, consultant and coordinator at TTB। ठीक है, और उस सबसे जो बड़ी चीज है, जो सबसे बड़ी चीज जो आपके लिए मैटर करनी चाहिए कि मैं पीजे सर का स्टूडेंट रहा हूं पिछले 5 सालों से। 5 साल से ज्यादा लंबा सफर हो चुका है हमारा। ठीक है, और ऐसे ही लाइफ लॉन्ग चलता रहेगा आप सबके आशीर्वाद से। ठीक है, तो ये मेरे बारे में था। और आज क्या है हमारे पास, आज जो मैं आपके लिए लेके आया हूं वो है कि 5 थिंग्स strong people do. ठीक है, तो बात यह कि लास्ट टाइम हमने बात की थी कि ऐसी क्या 5 चीजें आपके अंदर होनी चाहिए। देखो, कोई चीज होना ना होना अलग बात है, possession is a different thing, actions is a different thing. ठीक है, एक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है लाइफ में। तो आपके अकॉर्डिंग आपको क्या लगता है 5 चीजें जो strong people करते हैं जिससे वो लाइफ में सक्सीड करते हैं? जितने बड़े लीडर्स हुए हैं, जितने strong people आपको अपने सराउंडिंग में दिखते हैं, वो डेफिनेटली बता रहा हूं ये 5 चीजों में से मैक्सिमम चीजें वो करते होंगे। और देखिए, इसका रेफरेंस काफी जगह, कई जगह, एक्चुअली ये बुक है thirteen people strong, thirteen things strong people do.
एक्चुअली डू नॉट डू, ठीक है। तो मैंने वहां से इसका रेफरेंस लिया है, ठीक है। तो मैं आपके लिए जो सबसे क्रिस्प और बेस्ट चीज है ना वो लेके आया हूं इस वीडियो के माध्यम से। मैं आप तक वो चीजें पहुंचाना चाहता हूं जो strong people करते हैं, और आप भी उनको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करने का ट्राई कीजिए, तो आप भी उस कड़ी का हिस्सा बन जाएंगे जो सक्सेस मिलती है लोगों को, उस कड़ी में आप भी जुड़ जाएंगे, ठीक है। तो आइए बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं इस वीडियो को। आपको पहला पॉइंट मैं लेके आता हूं, ठीक है। तो फर्स्ट थिंग है never give your powers to others, ठीक है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और देखिए बड़ा सिंपल थीम है। मैं पांच साल Kota में स्टूडेंट रहा हूं। मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि इनिशियल दो साल मैंने वो हर काम किया जो आइडियली एक स्टूडेंट को करना चाहिए। अगले दो साल मैंने वो हर काम किया जो आइडियली एक स्टूडेंट को नहीं करना चाहिए। तो वही वाली बात है, पुण्य थे पाप थे, तो वो न्यूट्रल हो गए ट्वेल्थ आते आते, ठीक है। ट्वेल्थ में मैं आईआईटी नहीं जा पाया, ठीक है, रिपीट किया और फाइनली IIT BOMBAY में पहुंच गया मैं, ठीक है। तो अब बात क्या है कि मैं आपको क्या एक्सक्लूसिव प्रोवाइड कर सकता हूं, ठीक है। I am not a educator, मैं कोई टीचर नहीं हूं यहां पे, ठीक है। मैं आपको बस ये कर सकता हूं कि जो भी मेरा एक्सपीरियंस है ना उसको इस वे में कस्टमाइज करके आप तक पहुंचा सकूं मैं, कि आप तक वो एक्सपीरियंस पहुंचे। मैं चाहता हूं कि वो एक्सपीरियंस आप भी जानो, ठीक है। तो ये जो भी फिलोसफीज हैं इसमें एक स्टूडेंट का एक्सपीरियंस इंटीग्रेट करते हुए, ठीक है, मेरा जो खुद का एक्सपीरियंस रहा है उसको इंटीग्रेट करते हुए आप तक पहुंचाना चाहता हूं। अब जैसे ये बात है never give your powers to others, ठीक है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बड़ा सिंपल कि यार आपको ये चीज ऑब्जर्व करनी चाहिए कि आपकी कितने लोगों पे डिपेंडेंसी। मतलब बात ये देखो बड़ी सिंपल बात है कि आपकी लाइफ एक जर्नी की तरह है, ठीक है। आप लेट्स सपोज कार से जा रहे हैं, ठीक है, ड्राइविंग सीट पे आप बैठे हैं, जब तक आप बैठे हैं तो स्टीयरिंग आपके हाथ में, आप जो करना चाहें करें, ठीक है। पॉइंट इज, गड़बड़ पता कब होती है? जब उस ड्राइविंग सीट पे कोई और बैठता है, ठीक है, तब इशू आता है। उसमें क्या आपने कंट्रोल अपना लाइफ का किसी और को दे रखा है। आप कोई काम सिर्फ, सिर्फ यहां पे वर्ड है ये, इस पे नोट डाउन करें, आप कोई काम सिर्फ इस वजह से कर रहे हो क्योंकि आपके फादर चाहते हैं, आपके टीचर्स चाहते हैं, आपके बड़े भाई बहन चाहते हैं, तो यार क्या कर रहे हो यार, किसको कंट्रोल दे रखा है, आप क्या करना चाहते हो, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे जैसे ये है कि आप पावर किसी और को दे दी, ठीक है। तो लेट्स सपोज मेरे जो ऐसे एक्सपीरियंसेस रहे हैं, मैं बात करूं जैसे कि इलेवेंथ Class में मेरे मेंटर थे, आ, मेरी जो कोचिंग थी उसके मैथ्स के एचओडी थे वो, ठीक है। तो अब मेरे को ऐसा रियलाइज होता है कि मैं उनको क्या ब्लाइंड बोलना चाहिए ना, कि ब्लाइंडली फॉलो किया मैंने उनको, ठीक है। तो I think now currently I think कि वो एक मेरी मिस्टेक थी, मुझे ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना चाहिए था उनको, ठीक है। तो मैंने उनको इतना ज्यादा कंट्रोल दे दिया अपनी लाइफ में कि भाई जो वो बताएंगे वो मैं करूंगा एज इट इज, ठीक है। ये बहुत अलग बात बोल रहा हूं क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि एक अच्छा मेंटर होना चाहिए आपके पास, लेकिन मैंने आपको ये बिल्कुल नहीं बोला कि उसको आप ब्लाइंडली फॉलो करो, ये एक बहुत गलत चीज होती है लाइफ में, आपको कभी नहीं करनी चाहिए, कभी भी। तो this is what I mean when I say कि never give your powers to other. ये एक बहुत गलत चीज होती है, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। कंट्रोल हमेशा अपने पास रखो, अपनी कंट्रोल किसी और को दे दोगे तो लाइफ में आपको बहुत ट्रबल सहना पड़ेगा। तो ये मेरा पहला पॉइंट है जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता था। अगला पॉइंट क्या है, आइए देखते हैं। एम्ब्रेस चेंज, ठीक है। ये स्किल जिस पर्सन के अंदर होती है ना, एडॉप्ट करना सराउंडिंग के अकॉर्डिंग, ये बहुत बड़ी चेंज होती है। देखिए पिक्चर में भी मैंने ऐसा शो कर रखा है, जैसे वेदर चेंज होता है ना, तो वेदर के अकॉर्डिंग हम एडॉप्ट करते हैं, ठीक है, हम करते हैं, सब करते हैं, प्लांट्स भी करते हैं, ठीक है। पॉइंट इज कि लाइफ में जो सिचुएशंस आती है ना, अलग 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 अलग, उसमें आप कितना एडॉप्ट कर पाते हो। कोई चेंज होता है, लेट्स सपोज मैं अपनी बात करूं, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा था कि जेई मैंने अभी सितंबर 27 सितंबर 2020 को मैंने अपना जेई एडवांस पेपर दिया, ठीक है। हम कोविड कोविड के दौर वाले आईआईटीएन है, ठीक है। अब पॉइंट इज कि हमारा एग्जाम मई में शेड्यूल्ड था, ठीक है, मार्च में कोविड आ गया इंडिया में, ठीक है, लॉकडाउन लग गया, तो एग्जाम पोस्टपोन होने लग गया, पोस्टपोन होने लग गया। अब फिर एक अनसर्टेनिटी आ चुकी दिमाग में सारे बच्चे के। और देखो थिंग इज, जो मैं यहाँ पे रखना चाहता हूं कि देखो एग्जाम सबके लिए पोस्टपोन हुआ, ऐसा तो नहीं हुआ मेरे लिए हो गया, किसी मेरे दोस्त के लिए नहीं हुआ, सबके लिए पोस्टपोन हो गया, ठीक है। अब बात क्या थी यार, जब आपको वही ना कि अब छह महीने ज्यादा मिल गए हैं, ठीक है, तो कुछ लोगों के लिए अब एक नेचुरल उसमें तो ये लगता है ना कि भाई छह महीने ज्यादा मिल गए तो अब और बेटर प्रिपेयर कर पाएंगे हम, बट इतना आसान होता है क्या ये? इतना आसान नहीं होता है। जो बच्चे इस चीज से गुजरे हैं ना, उनको ये चीज पता होगी कि कितनी अनसर्टेनिटी आ जाती है उस पर्टिकुलर फेज में, ठीक है, कि यार कब होगा एग्जाम, कुछ पता नहीं चल रहा है, डेट अनाउंस नहीं हो रही, कितना टाइम पढ़े, वही सेम चीजें कब तक रिवाइज करें। तो बात थी यार, ये एक कुछ नई सिचुएशन थी जिसको पहले कभी किसी ने टैकल नहीं किया। कोविड एक तरीके से पूरा नया था, तो उस चेंज में आप एडॉप्ट कैसे करते हो, क्या नई स्किल्स को एक्वायर करते हो, ठीक है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात हो जाती है, ठीक है। तो बात थी कि वो जो इतना लंबा फेज मिला था ना, छह महीने, ठीक है, उसमें बात यही थी कि लेट्स सपोज आपने अपना पहले से कुछ आपके दिमाग में था कि मार्च से लेके मई तक मेरे को कुछ इतना सारा काम करना है, आपका वर्क डिफाइन था, ठीक है। लेट्स सपोज अब दो महीने की जगह वो पांच महीने हो चुके हैं, ठीक है। तो देखो दो चीजें हैं, या तो अगर आपके अंदर और एनर्जी है और मोटिवेशन है, आपके एम्बिशंस और हाई हैं, तो आप क्या कर सकते हो, आप दो महीने के करस्पॉन्डिंग अब पांच महीने हो चुके हैं तो आप अपना वर्क इंक्रीज कर लो, या फिर उसी वर्क को आप दो महीने को पांच महीने में से स्ट्रेच कर दो, तो आपका हर दिन लोड कम हो जाएगा। तो वो चीज मैंने अपनाई थी। अब देखिए ये कंप्लीटली मेरा एडॉप्टेशन था, ये मैंने जैसे भी उस नई सिचुएशन को टैकल करने का आइडिया ये बनाया था कि मैंने जो भी दो महीने में सोच रखा था करने के लिए, मैंने उसको स्ट्रेच कर दिया पांच महीने, हर दिन का लोड कम कर दिया मैंने अपने आप पे। मेरा था कि यार पहले अगर था ना कि आठ घंटे पढ़ना है मेरे को, तो फिर तक अब सिर्फ चार घंटे पढ़ना है ना, फिर चार घंटे पढ़ूंगा मैं रोज के रोज, चार घंटे रिवीजन करूंगा, कोर्स क्योंकि तब तक खत्म हो चुका होता है, चार घंटे रिवीजन करूंगा और एंड आते आते एग्जाम दूंगा, और होपफुली वो वर्क की वो चीज मेरे लिए, ठीक है। तो चेंज एम्ब्रेस करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और स्टूडेंट लाइफ में तो ये और इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, कि आप नए नए चेंजेस से अडॉप्ट कर पाओ। कभी कभार क्या होता है कि लेट्स सपोज आपका टीचर बदल गया, आपको एक टीचर से बहुत अच्छी कंपेटेबिलिटी थी, अगले दिन नेक्स्ट डे क्या होता है, टीचर बदल गया, ठीक है। तो पॉइंट इज, जो मैंने ऑब्जर्व किया है कि जैसे ऐसा कोई नया टीचर आता है ना, तो लोग उसको इतनी जल्दी एक्सेप्ट नहीं करते हैं, लोग बड़ा रैपल करते हैं, यार ये क्या आ गया। लेकिन लोगों का ये रहता है कि यार लोग उसमें हमेशा कमियां निकालने का एटीट्यूड देखते हैं, ठीक है, कि कमी निकालो इसके अंदर, क्या अच्छा नहीं है इसके अंदर, ठीक है, एक्सेप्ट ही नहीं करते। ऐसे बच्चों का बहुत नुकसान होता है, मेरा भी हुआ है इस, इस चीज की वजह से। आप ये समझिए कि टेंथ क्लास में मेरे एक ऑर्गेनिक के टीचर थे, फर्स्ट डे वो मेरे को पता नहीं क्यों अच्छे नहीं लगे, मैंने उनसे कुछ नहीं पढ़ा, कुछ नहीं पढ़ा फर्स्ट डे, कुछ समझने का प्रयास नहीं किया, और फर्स्ट डे ही से मेरा वो हो गया कि यार इनसे ऑर्गेनिक तो नहीं सीखूंगा। वो ऑर्गेनिक बहुत अच्छा पढ़ाते थे, मेरे कोचिंग के टॉपेस्ट ऑर्गेनिक फैकल्टी हुआ करते थे वो, बट पॉइंट इज मैंने डिसाइड कर लिया कि इनसे तो नहीं सीखूंगा मैं। नुकसान किसका हुआ? सर का तो नहीं हुआ, मेरा हुआ ऑब्वियसली, ठीक। तो वही चीज बता रहा हूँ, चेंज को अडॉप्ट करने वाली बात है ना कि यार देखो, देखो बात यह है ना कि भाई एक टीचर 300 बच्चों के बैच में पढ़ा रहा है, ठीक है, तो हर बच्चे की अलग-अलग डिमांड्स होती हैं, ठीक है, कि यार टीचर सर को ऐसे पढ़ाना चाहिए, सर को ये चीज बतानी चाहिए, सर को ये चीज नहीं बतानी चाहिए, ठीक है, सर को गाना गा के सुनाना चाहिए, ठीक है। तो वो सबका अलग-अलग हो सकता है कि हर पर्टिकुलर बच्चे को अलग-अलग लग सकता है कि टीचर को इस तरीके से होना चाहिए। अब आप एक टीचर के पर उससे फ्रेम से सोचो, क्या टीचर के लिए ये चीज पॉसिबल है? प्रैक्टिकली बताना, क्या टीचर के लिए ये चीज प्रैक्टिकली पॉसिबल है कि वो हर बच्चे के अकॉर्डिंग पढ़ा सके? नहीं। तो बात यह कि यार टीचर भी कॉपरेट करता है आपके साथ, ऐसी बात नहीं है, टीचर आपके साथ कॉपरेट कर रहा है, आप भी टीचर के साथ थोड़ा कॉपरेट कीजिए। 300 बच्चे हैं तो सर के लिए पॉसिबल नहीं कि हर बच्चे के अनुसार पढ़ा सकें, लेकिन हर बच्चा, ये प्रैक्टिकल सॉल्यूशन है इस चीज का कि हर बच्चा सर के अकॉर्डिंग अडॉप्ट कर सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट होता है एम्ब्रेस चेंज। तो चेंज के अकॉर्डिंग अडॉप्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट स्किल है। तो आप खुद असिस्ट कीजिए, क्या आप ये कर पाते हैं, नहीं कर पाते हैं तो क्यों नहीं कर पाते हैं, और नहीं कर पाते हैं या क्यों नहीं कर पाते हैं तो कैसे कर पाएंगे इसको, ये भी एक बड़ा सवाल है, ठीक है। तो ये सब सोचिए, सोचना स्टार्ट कीजिए, सोचोगे तो कुछ अच्छा निकल के आएगा दिमाग से। दिमाग हमारा बहुत पावरफुल होता है, इसको सोचने में यूज कीजिए, ठीक है। तो इसके साथ ये सेकंड पॉइंट खत्म होता है। अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट के बारे में, ठीक है। Stop worrying about pleasing others, ठीक है। ये वो सेम चीज है जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताई कि जो इलेवेंथ में मैंने एक बड़ी गलती की। क्या गलती की कि मेरे इलेवेंथ में वो मेंटर थे, तो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने उनको क्यों ब्लाइंडली फेथ किया, क्योंकि वो एक बहुत बड़े, मतलब उस कोचिंग के आप ये मानिए कि सर जो होता है ना पूरा टॉप पे जो थे ना, वो टॉप के टीचर थे, ठीक है, सारा कैड्स वगैरह वही मैनेज करते थे, ठीक है। तो थिंग इज कि उनको प्लीज करने के चक्कर में ना मैंने उनको ब्लाइंडली फेथ किया, ठीक है, ब्लाइंडली फेथ किया, ब्लाइंडली फॉलो किया, उन्होंने जो कहा मैंने वो किया। अब देखिए thing is, I am not saying, बात यह है कि उन्होंने जो चीज करने को बोला मेरे से, मैंने उसको भी सिंसियरली नहीं कर पाया, ठीक है, क्योंकि मेरा नेचर नहीं है एक्चुअली ऐसा कि मैं ब्लाइंडली फेथ कर, इनहेरेंट नहीं हूं मैं ऐसा, ठीक है। और पॉइंट इज मैंने अपने नेचर के विपरीत कुछ करने का प्रयास किया और अल्टीमेटली वो फेलियर हो गया। मेरे एक्शंस की वजह से था, मैं उन पर नहीं डाल रहा हूँ, मेरी एक्शंस में कमी थी, मेरे मेहनत में कमी थी, इस वजह से वो फेलियर निकला। लेकिन पॉइंट ये है ना कि आपको यार ये चीज छोड़नी पड़ेगी। क्या छोड़ना पड़ेगा कि आपको लग, ये चीज देखो समझने वाली बात यहाँ पे क्या है कि ये आपकी जिम्मेदारी नहीं है कि अपने सराउंडिंग में लोगों की जो भी एक्सपेक्टेशन है उनको फुलफिल करना, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये चीज नहीं है कि आप सबको खुश रखो। ये हम क्यों इतना बाहर लेके चल रहे हैं? हम भाई 18-19 साल के बच्चे, मतलब मैं 18-19 साल का, जो लोग देख रहे होंगे मुझे, कोई 16 साल का होगा, कोई 12 साल का होगा, ठीक है। तो ये लाइफ में समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है सबको खुश रखना, ठीक है, सबको प्लीज करेंगे, सबकी एक्सपेक्टेशन को फुलफिल करेंगे। आप सबसे पहले ये असेस करो कि आप जो लाइफ में, क्या आप अपने आप सेटिस्फाइड हो? अपने आप से आप एक सिंपल सवाल पूछो आज, क्या आप अपने प्रेजेंट से, मैं पास्ट की बात नहीं कर रहा हूं, मैं फ्यूचर की बात नहीं कर रहा हूं, क्या आज आप इस मोमेंट पे जब आप इसको देख रहे हैं, क्या आप अपने आप से सेटिस्फाइड हैं? आप प्रेजेंट में कुछ भी कर रहे हो, आपके अलग-अलग डायमेंशन होगी, ठीक है, आपकी पर्सनल लाइफ होगी, आपकी वर्क लाइफ होगी, आपकी प्लेइंग लाइफ होगी, ठीक है, क्या आप अपनी हर डायमेंशन में सेटिस्फाइड हो? तो मोस्ट प्रोबेबली आपको आंसर मिलेगा नहीं। कुछ ना कुछ एक ना एक डायमेंशन होगी जिसमें आप सेटिस्फाइड नहीं होगे अपने आप से, ठीक है। तो आप लोगों की एक्सपेक्टेशन फुलफिल करने के लिए जो अपनी एनर्जी इन्वेस्ट कर रहे हो उसको थोड़ा अपने इन्वेस्ट कर लो, उस डायमेंशन को सॉर्ट करने में निकाल दो। तो इससे बहुत नुकसान होता है जब आप, क्योंकि देखिए आपके लिए प्रैक्टिकल पॉसिबल नहीं है कि आप हर पर्सन की एक्सपेक्टेशन को फुलफिल कर रहे हो। और एक चीज लाइफ में याद रखना, ये साइकोलॉजिकल वो होता है, जितनी आप एक्सपेक्टेशन किसी की फुलफिल करोगे ना उतनी एक्सपेक्टेशन और बढ़ती है, समय के साथ एक्सपेक्टेशंस बढ़ती हैं। तो मैं इसका मतलब ये नहीं कह रहा हूं कि आप एक्सपेक्टेशन फुलफिल करने का ट्राई मत करो, बट पॉइंट इज वो प्राइमरी मोटिव नहीं होना चाहिए। आपकी लाइफ का प्राइमरी गोल ये नहीं होना चाहिए कि आप अपने अराउंड, अपने पीयर ग्रुप, अपने पेरेंट्स, अपने टीचर्स की एक्सपेक्टेशन को फुलफिल करने के लिए मेहनत कर रहे हो। नहीं, सबसे पहले आपको अपने काम से सेटिस्फाइड खुद होना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज करना बंद करते हैं। कोई strong people ये नहीं करता है, जितने बड़े-बड़े लोग हैं ये कभी नहीं करते हैं कि वो अराउंड अपने अराउंड लोगों को प्लीज करने के लिए काम करें, ठीक है, कभी नहीं करते हैं ये चीज। लेट्स सपोज एग्जाम्पल के लिए आप ये ले लो कि महात्मा गांधी जी का एग्जाम्पल ले लीजिए आप, ठीक है। महात्मा गांधी अगर यही होता है ना कि भाई सबको अपने अराउंड प्लीज करना है, तो वो इतनी बड़ी जो चीज करके चले गए ना India के लिए, वो शायद पॉसिबल नहीं थी, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, ठीक है। अभी अपन अकेड से रिलेटेड बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये आपको समझना पड़ेगा कि यार अपने पीयर ग्रुप में अपने टीचर्स को बोलते हैं ना जो बटरिंग वाला काम है, ठीक है, उसको साइडलाइन करो थोड़ा, क्योंकि बहुत एनर्जी जाती है, मेरी बहुत एनर्जी गई है, ठीक है। और देखो बात ये कि मैं ये सब चीज़ें क्यों बोल पा रहा हूँ, ठीक है, थिंग इज कि भले ही मैं IIT BOMBAY में पढ़ रहा हूँ, लेकिन अगर मैं अपनी खुद बात करूँ ना, ये एक सेल्फ रियलाइजेशन मान लो या सेल्फ असेसमेंट मान लो, क्योंकि मैं अपने आप को टॉपर क्लेम नहीं करता हूँ, ठीक है। मतलब मैं पूरे पाँच साल टॉपर्स के बीच में रहा हूँ, बट मैं टॉपर नहीं हूँ, ठीक है। मैं अपने आप को टॉपर क्लेम नहीं करता हूँ क्योंकि मेरी ऐसी रैंक नहीं आई कि मैं अपने आप को टॉपर क्लेम कर पाऊँ, ठीक है। बट पॉइंट इज कि वो मेरे को पता है कि भाई मैं टॉपर क्यों नहीं बन पाया, मेरी टॉप रैंक क्यों नहीं आ पाई, मैंने ऐसी क्या क्या गलती की, ठीक है। तो उसी बेस पे बता रहा हूँ कि भाई मैंने इसमें बहुत अपनी एनर्जी इन्वेस्ट की कि अपने अराउंड लोगों को प्लीज करूँ, मैं अपने टीचर्स को खुश करके रखूं, मैं अपने पेरेंट्स को खुश करके रखूं। तो आपका प्राइमरी काम है मेहनत करना, आप सिर्फ मेहनत करो, ठीक है, और सब चीजें साइड में रखो, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। आइए देखते हैं चौथा पॉइंट, चूज योर बैटल। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जैसे मैं यहां पे क्या पॉइंट रखना चाह रहा हूं कि देखो लाइफ में क्या होता है कि भाई रिस्क लेना बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। लोग रिस्क लेने से बड़ा फियर खाते हैं, ठीक है। मैं रिस्क लेता हूं, मतलब ये तो देखिए जैसे मैंने ऑनेस्टली आपको बताया कि क्या चीज मैं नहीं करता था, क्या गलती की मैंने, लेकिन ये चीज मैं बड़ा कॉन्फिडेंटली बोल सकता हूं कि रिस्क तो मैं लेता हूं और मैं हर किसी को सजेस्ट करता हूं कि लाइफ में जब तक आप रिस्क नहीं लोगे ना तब तक आप कुछ बड़ा अचीव कर ही नहीं सकते, नॉट पॉसिबल। आप बस वो क्लासिकली जो पहले से डिफाइंड वो स्टैंडर्ड्स है ना उन तक मैच कर सकते हो आप, बट कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं कर सकते हो without not taking a risk, ठीक है। तो आपको रिस्क लेना बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ में, ठीक है। अब पॉइंट क्या है कि ये ऐसा पर्टिकुलर मेरे को लगता है कि लाइफ में क्या होता है कि भाई लेट सपोज किसी ने आपको चैलेंज कर दिया कि ठीक है कि यार एक काम करो आ जाओ एक कंपटीशन हो जाए, ठीक है, दस दस क्वेश्चन की क्विज हो जाए, ठीक है। अब बात है कि यार वर्थ इट है क्या उसके साथ कॉम्पीट करना, ठीक है। तो यहां पर ये मेरा पॉइंट है। जैसे मेरी ऑब्जर्वेशन क्या रही, मैंने बहुत लोगों को देखा, बहुत सारे लोगों को जिनमें बहुत टैलेंट होता है, बहुत टैलेंट, बट बात है कि उनको उस टैलेंट की रियलाइजेशन नहीं होती है, पहली चीज। दूसरी चीज टैलेंट की रियलाइजेशन भी होती है तो उसका ढंग से यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं। मतलब क्या है मेरा, जैसे मैं अक्सर अपने एक दोस्त था मेरा, मैं उसको हमेशा एक चीज बोलता था कि भाई यार तू ना पता है तू तू दुनिया फतेह करने के लिए बना है, ठीक है, तू इस वर्ल्ड को फतेह करने के लिए बना है और तू हमेशा ये गली मोहल्ले की लड़ाइयों में उलझा रहता है, ठीक है। ये एक फिलॉसफी है, मतलब मैं बताना क्या चाह रहा था, चूज योर बैटल का मीनिंग क्या है, ठीक है, कि ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा यार कौन सी लड़ाई फाइट करने लायक है और कौन सी लड़ाई फाइट करने लायक नहीं है, ठीक है। तो यहां पर ये चूज योर बैटल का सेंस क्या है कि यार लेट सपोज केवीवाई का एग्जाम है, ठीक है, आप आईटीजे की प्रिपरेशन कर रहे हो, केवीवाई का एग्जाम आता है, तो आपको समझो ना यार केवीवाई की अगर प्रिपरेशन आप करते हो तो आपके पास उसके लिए समय है क्या? आपका जेई के साथ सेक्रीफाइस होगा अगर आप केवीवाई के एग्जाम की तैयारी करोगे या लेट सपोज किसी ओलंपियाड की, ठीक है। तो देखो वही वाली बात है कि यार आपके लिए क्या चीज मैटर करती है, ये चीज आपको पता होना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अब लेट्स सपोज आप केवीवाई की तैयारी स्टार्ट कर देते हो, उस चक्कर में आपका जेई का सेक्रीफाइस होता रहता है, जेई का होमवर्क छूटता रहता है, ठीक है। तो पॉइंट इज केवीवाई सिलेक्शन होता है या नहीं होता है, लेकिन पॉइंट ये था कि आप अगर जेई की प्रिपरेशन कर रहे थे ना इस फोकस के साथ कि आईआईटी में जाना है, भले ही आपका केवीवाई निकल गया, लेकिन अगर जेई सेक्रीफाइस हो गया आपका तो।
तो यही मतलब है चूज योर बैटल का, कि भाई कौन सा बैटल आपको फाइट करना चाहिए और कौन सा बैटल फाइट नहीं करना चाहिए। आपको दुनिया भर के एग्जाम नहीं निकालने, और एटलीस्ट हर किसी को तो नहीं निकालने होते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं होता है कि यार सब कर रहे हैं चलो अपन भी कर लेते हैं, ऐसा नहीं करना होता है लाइफ में, ठीक है। आपको इतना रखना होता है दिमाग में कि यार ये चीज़ मेरे लिए मैटर भी करती है कि नहीं करती, ठीक है। इसका मेरी लाइफ के जो विजन है, विजन होना चाहिए सबके पास। आई होप जितने लोग सुन रहे होंगे मुझे, सबका कुछ ना कुछ ड्रीम्स होंगे, कुछ विजन होगा लाइफ में। तो जो भी आप बीच बीच में छोटी छोटी चीजें आते हैं, छोटे छोटे हर्डल्स आते हैं, तो किसको टैकल करना इंपॉर्टेंट है। आपके विजन के जो चीज ओरिएंटेशन में उसको टैकल करो ना आप, जो चीज आपके विजन के ओरिएंटेशन में नहीं है उसको क्यों टैकल कर रहे हो। लेट्स सपोज मैं अभी IIT BOMBAY जा रहा हूँ, ठीक है। अब लेट्स सपोज कुछ आता है कि यार कोडिंग आजकल बहुत पॉपुलर चीज है, ठीक है, कोडिंग हर कोई करता है, हर किसी लगभग बंदे को कोडिंग आ रही है, ठीक है, जो भी इंजीनियर्स बन रहे हैं कोडिंग का थोड़ा बहुत एक्सपोजर सबको होता है। लेकिन लेट्स सपोज मेरे को आईटी से रिलेटेड कोई काम ही नहीं करना है लाइफ में, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कुछ काम ही नहीं करना, तो क्या कोडिंग में मुझे अपने रोज छह घंटे स्पेंड करने चाहिए? एक्सपोजर ठीक है, थोड़ा बहुत आइडिया होना इंपॉर्टेंट है क्योंकि मार्केट की डिमांड है आजकल, बट क्या मुझे उसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए अगर मैं उसको एंजॉय नहीं करता हूँ, ठीक है। तो यही मतलब है चूज योर बैटल का कि क्या चीज में इन्वेस्टमेंट करना है और क्या चीज में इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। अपनी एनर्जी को चैनलाइज करो थोड़ा सा, ठीक है। ये पॉइंट है चूज योर बैटल का मतलब, ठीक है। ये चौथा पॉइंट यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब आते हैं पांचवें पॉइंट पे, never expect immediate results and be patient, ठीक है। तो बात क्या है, ये देखिए एक सॉलिड सा स्पोर्ट्समैन है यहाँ पे, देखिए इसकी बॉडी देखिए, बाइसेप्स देखिए आप, ठीक। तो बात ये यहाँ पे क्या दर्शा रहा है, ये दर्शा रहा है कि भाई इसने बहुत मेहनत की है, पेशेंस रखा है, तब जाके ऐसी बॉडी आई है इसकी, ठीक। आप मेरी कंडीशन देख लो आप, ठीक है, क्योंकि इतना इन्वेस्टमेंट ही नहीं किया मैंने, अपनी बात करूं मैं तो। पॉइंट यहाँ पे क्या है, जो इस लाइन से सेंस था मेरा, इस पॉइंट से मैं सेंस करना चाह रहा था कि strong people ऐसी क्या पांचवी चीज करते हैं जो और यूजली लोग नहीं करते, ठीक। वो मेहनत करते हैं लाइफ में, लेकिन कभी भी इमीडिएट रिजल्ट एक्सपेक्ट नहीं करते, ठीक। अक्सर ही अपने से लाइफ में गलती हो जाती है कि अपन क्या मेहनत करते हैं और अपने को लगता है ना कि आज अपन ने मेहनत की ना तो रात में रिजल्ट मिलना चाहिए। अरे आज तो अपन ने पढ़ाई की यार बारह घंटे, ठीक है, तो रात में एकदम ऐसा नहीं कि सारे सवाल अगले दिन टेस्ट हुआ लेट्स सपोज, ठीक है, आपने एक दिन बारह घंटे पढ़ाई की, आपको लगता है टेस्ट में अब तो सारे सवाल बनने चाहिए, बारह घंटे पढ़ाई की अपन ने, समझ रहे हो? ऐसा नहीं होता है। आज आप मेहनत करोगे ना, आज ये वही वाली बात है कि आज अगर आप सीड डाल रहे हो जमीन में तो आपको फल कब मिलेंगे? कल, परसों, भाई सालों लग जाते हैं कभी कभी तो, ठीक है। तो वही मोटिव है, इसका पॉइंट है। अब इसमें जैसे मेरा एक्सपीरियंस क्या रहा, ठीक है, लेट्स सपोज कि ट्वेल्थ में मेरा जेई नहीं निकला। जेई का नहीं निकलने का मतलब आईआईटी, एक अच्छी आईआईटी में कोई अच्छी सीट नहीं मिल रही थी मेरे को, किसी अच्छी आईआईटी में अच्छी ब्रांच नहीं मिल रही थी, ठीक है, तो रिपीट करना पड़ा मेरे को, ठीक है।
लेकिन मुझे लगता है ना कि जो प्राइमरी चीज़ थी ना, जो पाँच साल मेरे को मेरी जो ड्राइविंग फोर्स थी, ठीक है, उसके अलावा जो चीज़ मेरे अंदर थी ना, मुझे लगता है पेशेंस बहुत था मेरे अंदर, ठीक है, कि यार पेशेंस रखूंगा ना तो एंड में रिजल्ट अच्छा आएगा ही, क्योंकि मैंने मेहनत की थी, ऐसा मुझे विश्वास था, ठीक है। तो पेशेंस रखना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पर, और अगर आप पेशेंस नहीं रखोगे ना तो लाइफ में मुझे नहीं लगता कि आप, क्योंकि मैक्सिमम देखो लाइफ में हर चीज़ अच्छ-, हमेशा अच्छी अच्छी रहे ऐसा जरूरी नहीं है, बैड फेजेस भी आते हैं, और वहाँ पे जब पेशेंस होता है ना आपके अंदर, तो वो जो आपके बुरे फेज होते हैं ना लाइफ के, उनसे आपको निकलने में हेल्प मिलती है, ठीक है। तो इसलिए पेशेंट होना बहुत इंपॉर्टेंट है, पेशेंस रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। इंस्टेंटेनियस रिजल्ट आप एक्सपेक्ट करते हो, बहुत गलत बात। आप आज मेहनत करोगे ना, आज से लेकर अगले तीन महीने कंसिस्टेंट मेहनत करोगे ना, तब शायद आपको अपने जो टेस्ट हो रहे हैं, टेस्ट पेपर से वो चीज़ रिफ्लेक्ट होना स्टार्ट। आप सोचो कि आज मेहनत करोगे और कल रिजल्ट दिख जाएगा, कभी नहीं दिखेगा, ये मैं गारंटी देता हूं, ऐसा नहीं होता है, ठीक। तो इसलिए पेशेंस रखना बहुत इंपॉर्टेंट, कंसिस्टेंटली हार्डवर्क करते रहिए, करते रहिए, करते रहिए, और एक दिन आपको उस हार्डवर्क का पे बैक जरूर मिलेगा, ऐसा कमिटमेंट मैं दे रहा हूं आपको, ठीक है। मेरे वर्ड्स की आप, आ, वो रख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। आप कोट कर सकते हो कि भैया आपने बोला था, ठीक, भैया शिवाजी जो आप बोलना चाहो आपकी इच्छा है, ठीक है। तो ये चौथा पॉइंट, पांचवा पॉइंट एक्चुअली, ठीक है। और ऑन दिस नोट लाइक यही पांच पॉइंट थे, और लास्ट वीडियो जो हमारा आया था कि five things you should have, और यहां पर है five thing you should do, ठीक है। ऐसा पांच पांच की स्ट्रीक बनाते हैं अपन, ठीक है। तो पॉइंट इज कि अगली वीडियो में क्या आने वाला है, ठीक है। अगली वीडियो में कुछ और स्पेशल लेके आता हूं। मैं ट्राई करता हूं कि जो मेरे एक्सपीरियंसेस रहे हैं, ठीक है, एज अ स्टूडेंट इन पांच सालों में, उसी एक्सपीरियंस में से कुछ निकाल के लिए आपके लिए लेके आता हूं। आप ऐसे ही अपना प्यार देते रहिए, ठीक है, इसको लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, ठीक है, और जुड़े रहिए मेरे साथ TTB के साथ, ठीक है। और ये हमारे कुछ कोर्सेज हैं, जैसे सिक्स सेवन्थ एट के लिए हमारा पैकेज है जो नाइन थाउजेंड रुपीज़ में है, ठीक है, जिसमें अपन कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी मटेरियल दे रहे हैं, रिकॉर्डेड लाइव क्लासेस दे रहे हैं, होमवर्क सबमिशन जैसी एक फीचर दे रहे हैं। गूगल क्लासरूम पे आप अपना होमवर्क भी सबमिट कर सकते हैं, ताकि एक कंस्टेंट बना रहे, कंस्टेंट बना रहना बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, ठीक है। क्विजेस दे रहे हैं, पीरियोडिक टेस्ट दे रहे हैं, ठीक है, ऐसे टेस्ट जिसमें ऑल इंडिया के बच्चे कॉम्पीट करेंगे आपके साथ और आपको एक अच्छा असेसमेंट मिलेगा कि आप ऑल इंडिया कहाँ पे स्टैंड करते हैं करेंटली, ठीक है। तो आप कोई सा भी पैकेज हमारी वेबसाइट पे जाके top W W dot talking textbook dot in पर जाकर कोई सा भी पैकेज बाय कर सकते हैं, ठीक है। मेरा कोड एस आर लाइव यूज करने से आपको उसमें थर्टी परसेंट डिस्काउंट मिल सकता है, ठीक है। तो जाइए, फिर वेट क्यों कर रहे हैं, जाइए और ये डिस्काउंट को यूटिलाइज कीजिए, क्या पता कल रहे ना रहे, ठीक है। तो इसी के साथ thank you all for watching me again, ठीक है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरे को देखा, ठीक है। और आई होप ऐसे ही आप अपना प्यार और अपना सपोर्ट देते रहेंगे, ठीक है। कॉपरेट करते रहिए, आप मेरा कॉपरेट करते रहेंगे, मैं भी आपके लिए मेहनत करता रहूंगा और ऐसे नए नए यूनिक जो स्ट्रेटजी वीडियोज हैं वो आपके लिए लेके आता रहूंगा, ठीक है। तो दिस इज Shivaji Raje और धन्यवाद।